जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो मेरे व्यूवर्स हैं, उनको पता है कि मैं ये चैनल सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया था नो फैप पे। तो अगर आप मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूवर्स हैं डेली बेसिस पे, तो वीडियो चलने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, एक इंपॉर्टेंट मैसेज आपके लिए। अभी मैंने इंस्टाग्राम पे कल या परसों में एक वीडियो अपलोड करने वाला हूँ जो नो फैप से रिलेटेड है, और आप अगर नो फैप पर है, ये वीडियो आपकी लाइफ चेंजिंग वीडियो होने वाली है। ये वीडियो काफ़ी मोटिवेशनल है, मैं इंस्टाग्राम पे अपलोड कर दूंगा। हालांकि मूवी का सीन है जो रील पे है, एडिटिंग किया हुआ है। अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो काफ़ी मोटिवेशन मिलती है, नो फैप मोटिवेशन है। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं, वीडियो को देखने से पहले आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और वहां पे मैं ऐसी मोटिवेशनल वीडियोस डालने वाला हूं जो नो फैप पे हैं। तो डेफिनेटली आपको मुझे ऐड कर लेना चाहिए इंस्टाग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे how much power in a drop of semen, मतलब एक वीर्य की बूंद में कितनी power होती है। लिटरली अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लोगे तो ये वीडियो आपकी आंखें खोल देगा। बहुत सारे लोग इस चीज़ को नॉर्मल मानते हैं ना, अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो आपको पता चल जाएगा कि आज मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। जो चीज़ आप डेली बेसिस पे वेस्ट करते हैं, आज इस वीडियो को आपने एंड तक देख लिया तो आपको हर एक चीज़ का पता चल जाएगा कि इसमें कितनी power, कितनी शक्तिशाली चीज़ है। जो चीज़ आपके शरीर में है, जिस चीज़ को लोग नॉर्मल मानते हैं, जिस चीज़ को बहाना लोग नॉर्मल मानते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा कि इसकी power क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं इसमें तत्व, यानी इसमें क्या क्या मेटल्स होते हैं। तो आज हम बात करते हैं इसमें कौन कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे शरीर को जरूरत होती है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एक बार इजुकुलेट के बारे में, यानी रिलेप करते हैं तो 15 ग्राम सीमन आपका बॉडी से आउट हो जाता है। मतलब 15 ग्राम सीमन में आप क्या क्या वेस्ट कर देते हैं मैं आज आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जब आप 15 ग्राम सीमन को अपनी बॉडी से वेस्ट करते हैं तो उसके साथ 150 मिलीग्राम प्रोटीन वेस्ट होता है, 11 milligram carbohydrates, 6 milligram fat, 3 milligram cholesterol, 7 USRDA potassium and 3% USRDA तांबा और जस्ता होता है। असल में तो ये पानी होता है, लेकिन क्या आपको उसके बारे में पता है कि जब आप एक बार इस तत्व को वेस्ट कर देते हैं, इन तत्वों को, तो हमारे शरीर को जो मजबूती मिलती है वो मजबूती नहीं मिलती। जितना हम खाते नहीं है उसे ज़्यादा हम उसे वेस्ट कर देते हैं। अब आपको बताता हूँ इसकी प्रोसेस कि ये कैसे बनता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि सबसे पहले हमारे शरीर में बॉडी फ्लूइड बनता है, उसके बाद में ब्लड बनता है, उसके बाद में फ्लेश बनता है, उसके बाद में फैट बनता है, उसके बाद में बोन्स बनती है, उसके बाद में बोन मेरो बनती है, और अंत में जाके बनता है हमारा सीमन। यानी 7 चीज़ों के बनने के बाद में हमारा सीमन बनता है। तो इसका निचोड़ कितना पावरफुल होगा आपको इस बात से पता लग गया ही होगा। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि सीमन 3 या 4 वीक्स में जब सीमन बनता है सबसे पहले तो हमारे वो अपेंडिक्स में रहता है, यानी 64 डेज में एक बार जो सीमन होता है वो बनता है। उसके बाद में 3 या 4 वीक्स तक वो अपेंडिक्स में रहता है। उसके बाद में वो पूरे 90 डेज के बाद में वो पूरे ब्लड में मिक्स हो जाता है। उसके बाद में जो शरीर को चीज़ें ज़रूरत होती है वो शरीर में चला जाता है। तो आपको पता चल गया होगा कि 64 डेज लगते हैं जिस चीज़ को बनने में, आप उसे वेस्ट कर देते हैं तो कितनी कीमती चीज़ आप वेस्ट कर रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं, अभी मैंने आपको बताया उसके बारे में कि इसमें मिलीग्राम चीज़ें होती है। अब आप बोलोगे ये कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं है, बहुत कम चीज़ें हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि आप इसको एक बार वेस्ट नहीं करते। उन लोगों का क्या जो 7 दिन में 2 बार 3 बार या डेली बेसिस पे 2-3 बार करते हैं, तो आप इस चीज़ से पता लगा सकते हैं कि आप कितने सालों से करते आ रहे हैं, उसका कितना आपका सीमन, उसका कितना प्रोटीन आपका आपने वेस्ट कर दिया, कितने तत्व आपने वेस्ट कर दिया। अगर आप इस चीज़ को इकट्ठा करें तो बहुत ज़्यादा होता है। इतने तत्व हम शरीर में लेते भी नहीं है। जब हम आउट हमारे जो बॉडी है उसके स्टॉक से भी बाहर ज़्यादा निकाल देते हैं तो क्या होता है, वो हमारी बॉडी एकदम चिपक जाती है, हमारा जो बॉडी है वो एकदम लूज हो जाती है, हमारी बॉडी से प्रोटीन लेने लगती है। तो मैंने आपको बता दिया है। अब आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जो स्वामी विवेकानंद थे उन्होंने बताया था ओजस। ओजस क्या होता है? जो हमारी इंटेलिजेंसी होती है उस पर डिपेंड करता है। ओजस हमारी इंटेलिजेंसी पर निर्भर करता है। जब हम एक सेक्सुअल विचार हमारे दिमाग में आता है तो 7 दिन का ओजस, ओजस एक ऐसी चीज़ है जो इंटेलिजेंसी पर बेसिस होती है, हमारी इंटेलिजेंसी कितनी पावरफुल है उस पर ही बेसिस करती है। तो 7 दिन की इंटेलिजेंसी हम खो देते हैं। और जब हम 45 डेज की इंटेलिजेंसी खो देते हैं जब हम एक सेक्सुअल एक्टिविटी में आते हैं, 45 दिन की ओजस हम बर्बाद कर देते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि कितनी पावरफुल चीज़ है। और जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, हमारे दिमाग में एक पार्ट होता है जिसको नाम बोलते हैं हम बिफोर्टल कॉर्टेक्स। ये एक ऐसा पार्ट है जो हमारी इंटेलिजेंसी को बताता है, जो डेवलप्ड होता है हमारी इंटेलिजेंसी के लिए। इस पर डिपेंड होता है कि हम कितने इंटेलिजेंट हैं। तो ये हमारी 13 और 25 साल की उम्र में ही डेवलप्ड होता है और उस समय हमारा सीमन जो होता है वो बनना शुरू होता है। इसलिए मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, जो पहले के लोग तो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट इसलिए होते थे कि जब उनको 13 साल के वो होते थे, यानी जब उनकी बॉडी से सीमन बनना स्टार्ट होता था तो उनको गुरुकुल में डाल दिया जाता था और वहाँ पे उनको 25 साल तक, 13 से 25 साल तक brahmacharya रहना आवश्यक था, उनके लिए ज़रूर उनको रहना पड़ता था। इसलिए वो काफ़ी इंटेलिजेंट होते थे। इसके पीछे का साइंटिफिक रीज़न यही है कि ताकि वो इस चीज़ में भ्रम में खो के इस चीज़ को वेस्ट ना करें और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा सके और सफल हो सके। तो मैंने आपको बता दिया है, अब आप जान गए होंगे कि एक बार एजुकेट करने पर आप कितना प्रोटीन वेस्ट कर देते हैं, कितने तत्वों को वेस्ट कर देते हैं। अगर आप इन चीज़ों को बताएं तो आपके शरीर में कितनी पावरफुल चीज़ें डेवलप्ड हो सकती हैं।
और यही नहीं, आप एंटायर लाइफ के साथ साथ अपने दिमाग को विकसित कर सकते हैं, आपकी लाइफ चेंज कर सकते हैं, बहुत सारा टाइम वेस्ट होने से बच सकते हैं। अगर आप इस चीज़ को बताते हैं, बचाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपकी लाइफ में चेंज हो जाती हैं, आपकी एंटायर लाइफ चेंज हो जाती है, आपकी इंटेलिजेंसी बहुत ज़्यादा हो जाती है, आपका फोकस ज़्यादा हो जाता है। तो मैंने आपको बता दिया है कि कितनी power होती है आपके सीमन में। वीडियो अच्छा लगा तो give a big thumbs up, comment करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, और भाई इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि यहाँ पे जो आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है वो कहीं नहीं मिलने वाली। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।